सो हेलो एंड वेलकम दोस्तों कैसे हैं आप सब मेरा नाम है विधन मुरियो और आप से भी देख रहे हो जीटी इंडिया मॉडर तो आज किस वीडियो में मैं आप से भी लेकिया आगे हूँ जीटी एंड्रोइड के लिए 4k sd skybox और गाइस इस skybox में आपको किस किस टाइब क श्तार मीटने वाला है यह जाने के लिए वीडियो को नाम खुंक्तर ही है और अगर आपको उडिए पसन आता हो थेयार प्लीज वीडियो को लाइक कर दोथ शेर कर्दो मेरा चैनल कि पारली वार रह प्लीस सब्सक्राइब कर दो अफ सो लेट्स स्ब्सक्रायब कर दो खग खब खख खगсят खबाई खब कर संद खग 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 तो वार्थ प्लुक अभी उस वारे रुआ ङोर फांगनननननननन को, क मैं ग मैं और्म 12 मैं खार!!! सब्सक्राइब तो चलिए जल्दी से जल्दी देखने इंस्टालेशन वीडियो को तरह ध्यान से देखें का वैस तो गई सकसे पहले आप इसे डाउनलोड करने के बाद ये को इस टाई से दिखिए है इसे हम एक्सक्राइब लेते हैं एक्सक्राइब पासवर अपने वीडियो में देख लिया होगा तो यहां में पासवर अपने डाल देता हम एक DFF दूतरा Skybox ठीक है तो पहले हमें DFF folder import करना है तो इसके लिए अपना GT AMG tool open कर लिए यहाँ पर मैं open कर लेता हूँ यहाँ आपको open AMG कर लेना ठीक है यहाँ पर open AMG यहाँ पर चले एंड्रॉइड data com rockstar game gtf files text db gt3 iam gt game select यहाँ आपको 3.0 पर क्लिक करना है add file with replace एंड्र हमें अपने DFF वाले folder रहें चले जाना है जहाँ हमने extract कर रहा है ठीक है तो यहाँ मैं चले जाता हूँ video dff to gtamg and select all select एंड्र इससे ही हो जाए गाई है इसे हमें rebuild कर देना है जैसे यह rebuild complete हो जाएगा उसके अपना txt tool open कर लिजे यहाँ मैं अपना txt tool open कर लिया है यहाँ पर आपको gt3 txt file open कर लेनी है यहाँ को काम लेगी यह में लेगी android data com rockstar game gtf files text db और वहाँ gt3 texture file ठीक है जैसे मैं open कर लेता हूँ यहाँ पर हमें add button पर click करना है ठीक है from images और आपको यहाँ पर uncompress विदावड alpha select करना है ठीक है अगर आप विदावड alpha select करोगे तो आपके texture कुछ ऐसे हो जाएंगे तो आपने देख लिया texture का कैसे हो जाएंगे तो आपको uncompress ही करना है अपने सारे skybox select कर लेना है यह आपने एक्स्ट करें वहां रहेंगे एंगे select all करिए and select ठीक है अगर आपका device अच्छा है तो आप इसे 4K में install कर लिए और अगर device अच्छा नहीं है तो इसे 2K में कर कर दीजिए और reduce texture size भी बंद कर दीजिए अगर device अच्छा है नहीं है तो इसे select रहें यहां पर में ok कर देता हूं और guys यह आपर import होना शुरू हो गया preparing to import बोल रहा है तो guys जैसे यह import complete हो जाएगा आपका game आप open कर दिए and play कीजिए तो guys आज के इस वीडियो में इतना ही मै जलता हूं आप तक लिए वीडियो में एक नए मोट करता था तब तक कि लिए अपना ख्याल रखिये जै हिन जै भारत जै हिन जै भारत जै हिन जै भारत